आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं जानकी पांडे, सर्वहितकारी विद्या मंदिर मलेरकोटला। आज आपके सामने एक बार फिर लेकर आ रही हूँ व्याकरण, जिसके अंतर्गत आज हम करेंगे संधि। संधि का अर्थ है जुड़ना या मिलना। जब दो चीज़ें, दो अक्षर, दो वर्ण आपस में जुड़ते हैं या मिलते हैं। अब हम संधि की परिभाषा देखेंगे। दो वर्णों के आपस में मिलने से उनमें जो विकार और परिवर्तन होता है, विकार का अर्थ ही बदलाव है। अब वर्ण क्या है? हर भाषा के अल्फ़ाबेट्स, जैसे हिंदी में वर्ण क्या हैं? अ, आ, क, ख, ये हमारे हिंदी भाषा के वर्ण हैं। जब ये दो वर्ण अ के साथ हम आ आपस में मिलाएंगे और इनमें जो बदलाव होगा वही क्या है? संधि। जैसे ये देखिए इधर मैंने परम प्लस ईश्वर, यहाँ पे अ और ई मिलकर के क्या बने? बना परमेश्वर। विद्या प्लस आलय, विद्यालय। परीक्षा प्लस अर्थी, परीक्षार्थी। संधि के भेद, संधि के तीन भेद हैं। पहला भेद है स्वर संधि, दूसरा है व्यंजन संधि और तीसरा है विसर्ग संधि। और आज इस कक्षा में हम स्वर संधि के बारे में ही बात करेंगे। स्वर संधि दो स्वरों के मेल से, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें दो स्वर होंगे, दो स्वरों के मेल से उनमें जो बदलाव होगा वही क्या है? स्वर संधि। अब हमारे पास स्वर कितने हैं हिंदी भाषा में? हमारे पास स्वर हैं ग्यारह, और वो कौन कौन से हैं? अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ और री। ये हमारे पास ग्यारह क्या हैं? स्वर हैं, जो क्या हैं? स्वतंत्र हैं, जिन्हें बोलने के लिए किसी की भी सहायता नहीं लेनी पड़ती, ये स्वतंत्र हैं। और हमारे पास क, ख, ग, ये तैंतीस क्या हैं हमारे पास? व्यंजन, जो किसकी सहायता से बोले जाएंगे? तैंतीस व्यंजन किसकी सहायता से बोले जाएंगे? स्वर की सहायता से। तो स्वर संधि में क्या है? जब दो स्वर आपस में मिलेंगे, चाहे अ के साथ आ मिले या ई, अ के साथ ई मिले, और उनमें जो बदलाव होगा वही क्या होगा? स्वर संधि।
स्वर संधि के भेद। स्वर संधि के पांच भेद हैं और पहला भेद है दीर्घ संधि। दीर्घ संधि में जब इसके दीर्घ संधि के कुछ नियम हैं, अब इन स्वरों में से आप देखिए कि अ, ई, उ और री, ये चार क्या हैं? ये चार हैं मूल स्वर। इन्हें हम बोलेंगे मूल स्वर। कितने होते हैं मूल स्वर? चार। ये बात आपने याद रखनी है कि मूल स्वर कितने हैं? चार। इसके अलावा जो स्वर रह गए हैं आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, ये सात जो स्वर रह गए हैं ये हैं दीर्घ स्वर। और दीर्घ स्वर कितने हैं हमारे पास? सात। ये हमारे पास सात, चार मूल स्वर और सात दीर्घ स्वर, कुल मिला के हमारे ग्यारह स्वर हो गए। स्वर संधि के पांच भेद हैं और पहला भेद है दीर्घ संधि। अर्थात इसमें क्या होगा कि जो अगर हम अ आ के साथ, अगर इसके साथ हम अ आ ही जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? आ। कहने का अर्थ है कि मूल स्वर को अगर हम मूल स्वर के साथ जोड़ेंगे तब भी दीर्घ बनेगा, अगर हम दीर्घ को दीर्घ के साथ जोड़ेंगे तो तब भी क्या होगा? दीर्घ बनेगा। अब इसके ये नियम है, जैसे हर सब्जेक्ट के जैसे मैथ्स में नियम होता है तो संधि का भी एक नियम है। तो ये दीर्घ संधि का नियम है कि अ आ के साथ आप अ आ जोड़ोगे तो आ बनेगा। ई ई, आपने कभी भी छोटी बड़ी नहीं बोलनी, आपने इसी तरीके से उसका उच्चारण करना है। ई ई के साथ आप ई ई जोड़ोगे तो वो ई ही बनेगा। ऐसे ही उ ऊ के साथ आप उ ऊ जोड़ोगे तो वो ऊ ही बनेगा। आपने ये याद रखना है कि मूल हमेशा किस में बदलेगा? दीर्घ में ही बदलेगा। अब मैं यहाँ पे आपको एक आधे उदाहरण दूंगी, जैसे पीत प्लस अंबर, ई प्लस अ मिलकर के क्या बन जाएगा? अ प्लस अ मिलकर के क्या बनेगा? आ। ये वर्ड क्या बन जाएगा? पीताम्बर। वर्ड बनेगा पीताम्बर। अ और अ की मात्रा मिलकर के आ में बदल गई और वो बन गया पीताम्बर। गिरी प्लस ईश, ई और ई की मात्रा मिलकर के क्या बनेगी? बड़ी मात्रा में कन्वर्ट हो जाएगी। वर्ड बन गया गिरीश। ये ई और ई की मात्रा मिलकर के दीर्घ में दीर्घ बन गई और वो बन गया गिरीश। ऐसे ही वधुत्सव, वधु उ और उ उ उ की मात्रा मिलकर के क्या बनेगा? बड़े में दीर्घ में कन्वर्ट होएगा, आपको मैंने बताया, तो वर्ड बन जाएगा वधुत्सव। ऐसे ही आ और अ की मात्रा, ये देखिए आ और अ की मात्रा मिलकर के आ में ही चेंज हो जाएगी और शब्द बन जाएगा यथार्थ। कहने का मतलब है कि दीर्घ संधि में क्या है कि जो मूल स्वर है वो किसमें बदलता है? दीर्घ स्वर में। और ये इसके नियम हैं, आपको ये इसके नियम याद करने हैं तो आपको दीर्घ संधि आसानी से समझ आ जाएगी। दूसरी संधि हम लेंगे गुण संधि। गुण संधि का नियम क्या है कि आप अ आ के साथ अगर आप ई ई जोड़ेंगे तो वो बन जाएगा ए, वो ए में बदल जाएगा। ऐसे ही अ आ के साथ आप उ ऊ जोड़ेंगे तो वो किसमें बदल जाएगा? ओ में। और एक अ आ के बाद आप री, इसको आपने री बोलना है, अगर आप री को जोड़ेंगे तो शब्द में हमारा बदल जाएगा अर में। ये तीन इसके नियम हैं गुण संधि के, इन नियमों को आपने याद रखना है। उदाहरण देखते हैं, नर प्लस इंद्र। ये देखिए, आपको ये पता होना चाहिए कि जो व्यंजन है वो हमेशा, मैंने पहले बताया आपको कि व्यंजन हमेशा स्वर की सहायता से बोले जाते हैं। अब इस र, ये र में क्या है, ये आधा र है और प्लस अ, तभी ये क्या बना र, फिर ये बना र। ऐसे आपने देखा अगर अगर हम इसमें ई की मात्रा लगा दें तो ये री बन जाएगा, अगर ये लगा दें तो ये री बन जाएगा। जैसे पहले सिखाते थे ना कि र रा री री, इसे बारह खड़ी बोलते हैं। तो ये क्या है, यहाँ पे देखिए इधर र प्लस ई, तो र प्लस ई मैंने आपको यहाँ पे नियम बताया कि ये देखिए र, अगर अ के साथ आप ई जोड़ोगे तो क्या बन जाएगा ई। तो हम क्या लिखेंगे इसको, नरेंद्र नहीं लिखेंगे, ये होगा नरेंद्र। ऐसे ही नेक्स्ट देखिए, अ आ के साथ अगर आप उ ऊ को जोड़ेंगे तो ओ बनेगा, सूर्य। अ अ के बाद हमने उ जोड़ा तो ये क्या बन जाएगा, ओ, सूर्योदय। ऐसे ही परोपकार में आप देखिए अ के साथ हम उ को जोड़ेंगे तो वर्ड क्या बनेगा, ओ। ये देखिए यहाँ पे अ आ के साथ चाहे आप उ जोड़ो चाहे उ जोड़ो, वो क्या बनेगा, ओ, तो शब्द बन गया परोपकार। तीसरी संधि है वृद्धि संधि। वृद्धि संधि मैंने कहा यहाँ पे भी मैं थोड़ा सा बड़ा लिख दूँ।
तीसरी संधि है वृद्धि संधि। इस संधि का नियम क्या है कि आप अ आ के साथ अगर आप ए ऐ जोड़ेंगे तो वो क्या बनेगा? ए ही बनेगा। ये इसका नियम है। अ आ के साथ आप ए ए जोड़ेंगे तो वो ए ही बनेगा। अगर आप अ आ के साथ ओ औ, अगर आप ओ औ जोड़ोगे तो क्या बनेगा? वो औ में ही कन्वर्ट होगा, वो औ बनेगा। अब इसके यहाँ पे उदाहरण देखिए, जैसे एक प्लस एक, मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, एक प्लस एक एक एक। अब यहाँ पे आप देखिए अ, अ के साथ आपने ए जोड़ा तो वो किसमें बदल गया? ए में चेंज हो गया, एक एक। दूस, दूसरा एग्जाम्पल है पुत्र प्लस ऐष्णा। ऐष्णा मीन्स इच्छा, पुत्र की इच्छा। तो इसमें आप देखिए फिर अ के साथ हमने ए को जोड़ा है तो वर्ड क्या बना है? पुत्रैष्णा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, वन प्लस औषधि। अ के साथ आपने औ को जोड़ दिया तो क्या बन गया? वनौषधि। परम प्लस औषध, अ के साथ फिर हमने औ को जोड़ा तो बन गया परमौषध। कहने का अर्थ है कि वृद्धि संधि में नियम यही है कि अ आ के साथ आपने ए ऐ जोड़ना है और हमेशा वो दीर्घ में ही कन्वर्ट होगा। और ऐ आपको पता है कि ये भी दीर्घ स्वर है और ये भी हमारा दीर्घ स्वर है। जो हमारी चौथी संधि है वो है यण संधि, और ये संधि थोड़ी सी अलग है क्योंकि अभी तक हमने अ आ के साथ ही जोड़ा है। अभी तक आपने देखा होगा कि हमने अ आ के साथ ही शब्दों को जोड़ा है। अब यण संधि में क्या है? ई ई या उ उ। अगर आप ई ई के बाद कोई भी भिन्न स्वर, ई के साथ अगर आपने चाहे अ जोड़ा या ई के साथ आपने ओ जोड़ा, कोई भी भिन्न स्वर आप इसके बाद जोड़ोगे तो वो क्या हो जाएगा? वो किसमें बदल जाएगा? ई ई का क्या हो जाएगा? ई के साथ आप इसको जोड़ोगे तो ये क्या बन जाएगा? य। आपने याद रखना है कि ई ई के बाद आप कोई भी शब्द जोड़ोगे तो वो य में चल बदल जाएगा। और उ उ के बाद आप कोई भी शब्द जोड़ोगे, उ उ के बाद आप कोई भी भिन्न शब्द आप उसमें जोड़ोगे, सपोज हम इसके बाद अ जोड़ते हैं तो वो किसमें बदल जाएगा? व में। ऐसे ही री के बाद हम कोई भी भिन्न शब्द, भिन्न मीन्स अलग, अलग री के अलावा कोई भी भिन्न शब्द जोड़ेंगे तो वो किसमें बदल जाएगा? र में। ये आपने याद रखना है। इसके तीन नियम हैं। ये देखिए मैं एक बार फिर आपको बताती हूँ। ई ई के बाद कोई भी भिन्न स्वर, दूसरा स्वर आएगा तो वो किसमें बदल जाएगा? य में।
उ उ के बाद कोई भी भिन्न स्वर आएगा वो बदल जाएगा व में, और री के बाद कोई भी भिन्न स्वर आएगा तो वो बदल जाएगा र में। अब एग्जाम्पल देखेंगे हम लोग, यहाँ पे कुछ उदाहरण देखेंगे। देखिए पहला जो मैं उदाहरण यहाँ पे लिख रही हूँ, पहला उदाहरण है यदि प्लस अपि। ये देखिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है यदि प्लस अपि। अब आपने देखना है कि ये ई, ई के बाद कोई भिन्न स्वर, ई के साथ मैंने ई नहीं जोड़ा, मैंने भिन्न स्वर लगाया, अ लिखा, तो वहाँ पे क्या बन गया? यद्यपि, वो य में बदल गया, मैंने आपको बताया पहले भी। ऐसे ही दूसरा एग्जाम्पल देखिए आप, अति प्लस अधिक, अत्यधिक। अब आपको लगेगा कि यहाँ पे हमने आधा अक्षर कैसे कर दिया, हमने अत्यधिक, अति प्लस अधिक को हमने अत्यधिक कैसे लिखा है, तो ये आप इधर देखेंगे, आपको मैंने बताया था कि अति प्लस अधिक, जो हमेशा जो भी व्यंजन है वो हमेशा स्वर की सहायता से बोला जाता है। जब हमने इस ई की मात्रा को हमने ई की मात्रा य में बदल गई तो ये त क्या है, खाली अकेला रह गया, बिना व्यंजन के हो गया, इसीलिए यहाँ पे आधा है, ठीक है। तो ये हो गया अत्यधिक। ऐसे ही इति प्लस आदि, ये ई की मात्रा तो यहाँ पे चली गई है, देखिए वो या में चेंज हो जाएगी, तो इसलिए ये क्या शब्द है, इत्यादि। ऐसे ही सु के बाद अगर हम कोई भी उ, उ के बाद कोई भी दूसरा स्वर उ, ये उ के साथ हमने आ अगर हम जोड़ेंगे तो ये शब्द क्या बन जाएगा, स्वागत, आधा स, इसीलिए वो आधा स लिखा गया है। अनु प्लस एषण, अन्वेषण का अर्थ होता है, अन्वेषण का अर्थ होता है खोज, किसी चीज़ का आविष्कार करना। तो अन्वेषण क्या है, अनु प्लस एषण, मात्रा यहाँ पे चली गई, वो व में बदल गई और ये न क्या हो गया, आधा हो गया और वो अन्वेषण बन गया। पितृ आज्ञा, पितृ प्लस आज्ञा, र में आपको यहाँ पे नियम लिखा गया है ना कि देखिए कि री के बाद कोई भी स्वर आएगा तो र में बदल जाएगा, तो पितृ प्लस आज्ञा पित्राज्ञा, ये हमारी यण संधि है। तो आज की स्वर संधि का जो अंतिम भाग है वो है अयादि संधि। ये संधि भी यण संधि की तरह ही है। ई ई उ उ हमारे स्वर ऊपर आ गए थे, तो यहाँ पे हम लेंगे पहचान। देखिए बहुत आसानी से आप इन्हें पहचान सकते हैं। ए आई ओ औ, अगर ए आई ओ औ के बाद कोई भिन्न स्वर, कोई भी भिन्न स्वर मीन्स अ आ जाए, आ आ जाए, ई ई आ जाए, कोई भी भिन्न स्वर आएगा तो ए का क्या होगा, ए का बन जाएगा, ए का हम बनाएंगे आय, ए का हम, ए का होगा आय, ओ का होगा अव और अव का होगा आव।
इसमें परिभाषा में भी आप देख रहे हैं कि ए का क्या हो जाएगा? आय। हाँ जी, ए का आय, ए का आय, ओ का अव और अव का आव। अब यहाँ पे एग्जाम्पल में आप देखेंगे ए प्लस अ, मैंने आपको बताया कि ए का क्या बन जाएगा? आय। तो ने प्लस अन, यहाँ पे मैंने लिखा है ने, नौ में ए की मात्रा ने, ने प्लस अन क्या बन गया? नयन। ऐसे आपने पहचाना है कि ए प्लस अ किसमें चेंज होना है? अय में। यहाँ पे लिखा हुआ है अय में, तो ये क्या बन गया? नयन। ए ए आई, आई प्लस अ क्या बनेगा? आई प्लस अ बनेगा आय। तो यहाँ पे आप देखिए आई प्लस अ गै, गौ में आई की मात्रा गै प्लस अक क्या बन गया? गायक। ओ प्लस अ, आपको यहाँ पे मैंने बताया कि ओ के साथ आप अ जोड़ोगे तो क्या बनेगा? अव। तो पो, प में ओ की मात्रा पो, पो प्लस अन क्या बनेगा? अव बनेगा, तो वो क्या बना? पवन। प प्लस अक, प के साथ आप अक, यहाँ पे मैंने बताया हुआ है कि आओ, प प्लस अक ये क्या बन जाएगा? पावक। ऐसे ही नौ प्लस इक नाविक, गै प्लस इक गायिका, न प्लस इक नायिका। कहने का मतलब इस तरीके से संधि को हम कर सकते हैं। संधि एक ऐसा विषय है जो प्रतियोगी परीक्षाओं में भी पूछा जाता है, हर परीक्षा में। तो आज की कक्षा में हमने संधि की परिभाषा और स्वर संधि के बारे में बताया। तो जल्दी ही फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार।